हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? तो आज हम आपके लिए लेकर आए हैं MCQ part number 13 of accountancy section. 12 part हम आपको प्रोवाइड कर चुके हैं। तो आज थर्टीन पार्ट बड़े दिनों के बाद अब Accountancy की कोई वीडियो हमारे चैनल पर डल रही है। रीज़न आप सब जानते हैं कि हम बड़ी देर से बाकी वीडियोस प्रोवाइड करने में आप बिजी थे, आपका बाकी जो सिलेबस का पार्ट है उसे कवर अप करने में लगे हुए थे। और आपको जैसे मैंने कहा था इसकी मैं आपको रिवीजन भी कराऊंगा, तो Accountancy की मैं रिवीजन बड़ी जल्द स्टार्ट करने वाला हूं। जब आपका maximum part of the syllabus complete हो जाएगा उसके बाद हम Accountancy फिर से ज़ीरो लेवल से स्टार्ट कर देंगे। तो चलो आज का हम स्टार्ट करते हैं पार्टनरशिप अकाउंट। तो स्टार्ट करने से पहले आप सभी को एक सजेशन है कि इस वीडियो को ना देखें अगर आपने मेरी पार्टनरशिप की वीडियोस नहीं देखी, six eight to nine videos हैं उस पर, तो वो ज़रूर देखें पहले, क्योंकि हवा में तीर चलाना वो सही बात नहीं है मैं कहूँगा। तो आगे बढ़ते हैं और अपना स्कोर आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हो कि आपको कितने आंसर्स आते थे। पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है, in the absence of agreement profit and loss are divided by partner in the ratio of. जो प्रॉफिट एंड लॉस है जब आपका एग्रीमेंट एब्सेंट होगा, मतलब साइलेंट होगा, हमने बताया था साइलेंट वर्ड भी यूज कर सकते हैं या एब्सेंट भी बोल सकते हैं, तो तब प्रॉफिट एंड लॉस कौन सी रेशियो में बांटा जाएगा? तो हमने बताया था डैट इज इक्वली, वो आप इक्वल बांटोगे अगर आपके पार्टनर्स में कोई एग्रीमेंट नहीं है। ठीक है, अगर तो एग्रीमेंट है तो आप उस रेशियो में बांटोगे, एग्रीमेंट नहीं है आप कोर्ट में चले गए केस करने तो कोर्ट यही कहेगा कि इक्वल बांटो और कोई तरीका नहीं है। आगे बढ़ते हैं, in the absence of agreement interest on loan advance by the partner to the firm is allowed at the rate. तो इंटरेस्ट ऑन लोन है 6%, आप सभी को पता है, मैंने एक टेबल आपको प्रोवाइड किया था, हमारे लेक्चर्स की पीडीएफ में प्रोवाइडेड होगा, आप देख सकते हो। जब भी आपका एग्रीमेंट एब्सेंट होगा सिर्फ और सिर्फ प्रॉफिट एंड लॉस आपका इक्वल रहता है और बाकी सब जितना भी है इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग नो, कोई आपने इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग नहीं देना, सैलरी नो, सब कुछ नो रहता है, सिर्फ और सिर्फ interest on loan is 6% जब आपका पार्टनरशिप एग्रीमेंट साइलेंट है या एब्सेंट है। आगे बढ़ते हैं, current account of the partner should be opened when the capitals are. जो करंट अकाउंट है पार्टनर के कब हम ओपन करेंगे? मैंने आपको बताया था कैपिटल की दो टाइप्स हैं, that is fixed and fluctuating.
जब फ्लक्चुएटिंग होती है तब हम एक ही अकाउंट बनाते हैं, that is known as capital account. जब आपकी फिक्स्ड होती है तब आप उसमें फिक्स्ड भी बनाते, कैपिटल अकाउंट भी बनाते हो और कैपिटल अकाउंट भी बनाते हो और करंट अकाउंट भी बनाते हो। तो कौन से टाइप में आप बनाते हो current account? That is fixed account. तो इसका आंसर क्या आ जाएगा? When the capitals are fixed. Next question, any partner who investments in the business but does not take active part in the business, मतलब जिसने सिर्फ और सिर्फ बिजनेस को पैसा प्रोवाइड किया है लेकिन उसकी मैनेजमेंट में कोई दखल अंदाजी नहीं करता, कोई उसे संभालता नहीं है, बस उसे अपने प्रॉफिट लेने से मतलब है, क्या पता वो अपने और किसी बिजनेस में एंगेज खुद हो। तो ऐसे भी बड़े पार्टनर्स होते हैं, तो उस पार्टनर को हम बोलते हैं स्लीपिंग पार्टनर। ठीक है, तो जिसने सिर्फ और सिर्फ आपको पैसा प्रोवाइड किया है लेकिन पार्ट नहीं ले रहा बिजनेस में, बिजनेस की एक्टिविटीज में, उसको हम बोलेंगे sleeping partner. Next question, under fixed capital method profit will be credited to. जब आपका कैपिटल मेथड फिक्स्ड है, प्रॉफिट जो आपका क्रेडिट कहां होगा? अभी मैंने आपको ऊपर बताया फिक्स्ड अकाउंट में दो अकाउंट बनते हैं, that is capital account and current account. जो आपका प्रॉफिट होगा आपने फिक्स्ड के टाइम पे कहां पे ट्रांसफर करना है, that is current account में। आपका कहां पे ट्रांसफर होगा? करंट अकाउंट में। करंट अकाउंट के कौन सी साइड पे? क्रेडिट साइड पे। तो इधर इन्होंने सिंपल अकाउंट पूछा है, that is current account को हम टिक कर देंगे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। The members of a partnership firm are individually called, मैंने अपने फर्स्ट लेक्चर से बताते आया हूं, are individually called as partner. अगर इधर लिखा होता कलेक्टिवली, ठीक है, are collectively known as that is firm. अगर उनको इकट्ठे बोला जाए, इकट्ठे वो कहलाते हैं फर्म, लेकिन उनकी अकेले अकेले बात की जाए, they are known as partner. Drawings of the partners are, जो पार्टनर्स की ड्राइंग है उसको आपने क्या करना है, ठीक है। तो मैंने आपको बताया था debited to profit and loss account, credited to profit and loss account. तो इधर एक छोटी सी मिस्टेक है, profit and loss appropriation account है हर ऑप्शन में, ठीक है।
क्या बोल रहे हैं वो कि जो ड्राइंग्स ऑफ ए पार्टनर है debited to profit and loss appropriation account, credited to profit and loss appropriation account, credited to capital account, debited to capital account. तो कैपिटल अकाउंट में उसे डेबिट किया जाता है। जैसे कि मैं आपको बताया है, जो आपकी ड्राइंग होती है वो कैपिटल में से डिडक्ट होती है। कैपिटल में से डिडक्ट का मतलब मैंने आपको बताया था जब हमने, अ, डबल बुक एंट्री सिस्टम सीखा तो उसमें क्या था, जो माइन, अ, प्लस वाली साइड, क्रेडिट जो साइड होती है वो कैपिटल की प्लस वाली साइड होती है और डेबिट जो है वो माइनस वाली साइड होती है। तो हमने इसे डिडक्ट करना है तो हम इसे डेबिट साइड लिखेंगे of capital account. Next question क्या है, interest on capital account. Interest on capital account क्या करना है, debited to profit and loss appropriation है इधर भी, credited to profit and loss appropriation account, debited to profit and loss appropriation and credited to partners capital account, only credited to partners capital. तो इसका आंसर आ जाता है सी वन। जो आपका इंटरेस्ट ऑन कैपिटल है, हमने जब प्रॉफिट एंड लॉस एप्रोप्रिएशन बनाना सीखा था उसमें हम डेबिट साइड भी डालते हैं प्रॉफिट एंड लॉस एप्रोप्रिएशन के और पार्टनर्स कैपिटल को क्रेडिट भी करते हैं क्योंकि वो पार्टनर्स के लिए इनकम है, तो इनकम प्लस वाली साइड पे आएगा। Next question, at the time of admission of new partner general reserve is. जो जनरल रिजर्व हमने बताया था, कोई भी एक्स्ट्रा प्रॉफिट जो पड़ा होता है बिजनेस में उसको हमने क्या करना है, जब भी कोई नया पार्टनर आएगा वो नए पार्टनर का हिस्सा नहीं है, वो पुराने पार्टनर्स का है, तो हम उसे सिर्फ और सिर्फ credited to capital of old partners in old ratio, ये चीज भी याद रखनी है, ओल्ड रेशियो में ही देंगे हम ओल्ड पार्टनर्स को। आगे बढ़ते हैं, a new partner may be admitted to a partnership. एक नया पार्टनर पार्टनरशिप में कब आ सकता है? With the consent of all partners, ना कि टू थर्ड या एनी वन ऑफ देम या ओल्ड पार्टनर। जितनी देर सभी के सभी पार्टनर्स की कंसेंट नहीं होगी तब तक उसकी एडमिशन नहीं हो सकती। अगर आपके 10 पार्टनर हैं, नई, 9 पार्टनर्स ने येस कर दी, एक ने भी नो कर दी, तो उस पार्टनर की एडमिशन नहीं हो सकती। Next question, in the revaluation account a decrease in the value of plant and machinery account. ठीक है, हमने रिवैल्यूएशन अकाउंट बनाया था। रिवैल्यूएशन अकाउंट कब कब बनाया था हमने? एडमिशन के टाइम भी बनाया, रिटायरमेंट के टाइम भी बनाया। रिवैल्यूएशन अकाउंट हम कब बनाते हैं? जब आपका कोई नया पार्टनर आ रहा है या जा रहा है, ठीक है, या आपकी profit and share, profit sharing ratio change हो रही है, ताकि आने जाने वाले जो पार्टनर्स हैं उनको ना कोई प्रॉफिट झेलना पड़े ना कोई नुकसान झेलना पड़े।
तो उस चीज के लिए हम क्या करते हैं, एक अकाउंट बनाते हैं जिसमें कोई भी वैल्यू डिक्रीज हुई है या कोई फायदा हुआ है वो हम क्रेडिट साइड लिख देते हैं, या कोई भी नुकसान हुआ है उसे हम क्रेडिट, डेबिट साइड लिख देते हैं। तो आप देख सकते हो decrease in the value of plant and machinery, जब आपका कोई एसेट घट गया, एसेट आपका घट गया, जब आपका एसेट घट गया तो वो नुकसान हो रहा है तो हम उसे कहां पे डालेंगे, that is debit side. A option is your correct. Next क्या है, in the revaluation account increase in value of asset, इसी का मैंने उल्टा डाल दिया, increase in value of asset हो गया प्लस वाली साइड, प्लस वाली साइड है क्रेडिट साइड, तो appears on the credit side B one. Revaluation account is operated to find out gain और loss at the time of. अब वो बोल रहे हैं रीवैल्यूएशन अकाउंट आप कब बनाते हो, जब आ, to find out the gain and loss at the time of. अभी मैंने रिसेंटली बोला एडमिशन के टाइम भी बनाएंगे, रिटायरमेंट के टाइम भी बनाएंगे, डेथ के टाइम भी बनाएंगे, तो all of these is your correct option. Amount due to outgoing partner is shown in the balance sheet. Outgoing मतलब या तो उसकी डेथ हो गई है या तो रिटायर्ड हो गया है, तो वो कहां पे हम बैलेंस शीट में किस नाम से शो करेंगे, वो हम शो करेंगे लोन के नाम से। जैसे अगर ए जो है रिटायर हो रहा है, इसका कोई भी पैसा हमारे बिजनेस में पड़ा है तो हम उसे नाम देंगे एस लोन अकाउंट, ना कि ए कैपिटल अकाउंट। ठीक है, ए की कैपिटल नहीं आएगा, ए का लोन आएगा वो, क्योंकि वो अब आपका ओनर नहीं रहा बिजनेस का। नेक्स्ट है रिटायरमेंट और डेथ ऑफ ए पार्टनर। जो रिटायरमेंट या डेथ ऑफ ए पार्टनर क्या है, is dissolution of partnership agreement, is dissolution of firm, may और may not be dissolution of partnership agreement, none of above. तो इसमें क्या बोल रहा है, मैंने आपको बताया था एक होता है डिसोल्यूशन ऑफ पार्टनरशिप, एक होता है dissolution of firm. Dissolution of partnership का मीनिंग होता है कि आपने, आपके बीच में जो पार्टनरशिप एग्रीमेंट था वो खत्म हुआ है, लेकिन फर्म कंटिन्यू है। लेकिन डिसोल्यूशन ऑफ फर्म का मतलब है कि आपकी फर्म ही बंद होगी, जो आप बिजनेस कर रहे हो उसी को आपने क्लोज कर दिया। ठीक है, तो रिटायरमेंट के टाइम पे आपका बिजनेस क्लोज नहीं होता, सिर्फ और सिर्फ एक पार्टनर जा रहा है या उसकी डेथ हो गई है, तो उसको हम क्या बोलेंगे, is a dissolution of partnership agreement. At the dissolution, dissolution के टाइम पे हम क्या करेंगे, all assets are transfer to realisation, only current assets to realisation, non cash assets transfer to realisation, only liquid और current assets are transfer to realisation. तो इसका ऑप्शन है सी वन, सिर्फ और सिर्फ नॉन कैश एसेट्स ही हम ट्रांसफर करेंगे रियलाइजेशन अकाउंट में।
जो कैश या कैश एट बैंक है इनको हम उधर ट्रांसफर नहीं करते। अब मैंने आपको बताया था, मैं अभी भी यही सजेशन दे रहा हूँ, पहले वीडियो देख लो जो पार्टनरशिप की बनी हुई है, उस पर सेवन टू एट वीडियोस हैं, उसके बाद ये क्वेश्चन अटेम्प्ट करो। If a partner takes over an asset of the firm, his capital account, जब भी कोई पार्टनर डिसोल्यूशन के टाइम पे कोई एसेट लेता है, ठीक है, समझ लो पार्टनरशिप ना खत्म हो रही है, बिजनेस में पड़ा है, एक चेयर पड़ी है, फर्नीचर बोल लो, मेरा मन कर रहा है कि मैं इसे खरीद लेता हूं, ठीक है, डिसोल्यूशन के टाइम क्या करना है, हमने एसेट्स बेचने हैं, लाइबिलिटीज को पे ऑफ करना है। तो इस चेयर पे मेरा दिल आ गया, मैंने ये चेयर खरीदनी है घर के लिए, मैंने पैसे नहीं दिए, पैसे देने तो बनते हैं, उसका, उसके बदले क्या होगा, मेरी कैपिटल से पैसा कटेगा। कैपिटल से पैसा जब कटेगा तो वो कौन सी साइड आएगा, डेबिट साइड। मैंने क्या बोला अभी, पैसा जब भी काटना है कैपिटल में से तो माइनस वाली साइड डेबिट होती है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। Old profit sharing ratio minus new profit sharing ratio is known as, this is known as sacrificing ratio. Old minus new is equal to sacrificing ratio. Next video हमारी न्यूमेरिक बेस्ड MCQ रहेगा जिसमें हम सेक्रीफाइसिंग रेशियो, न्यू रेशियो वगैरह ही निकालेंगे। Next question, revaluation account is a, revaluation account is a nominal account, ठीक है। नॉमिनल अकाउंट क्यों है ये? क्योंकि इसमें आप सिर्फ और सिर्फ प्रॉफिट और लॉस ही डालते हो, ठीक है, क्योंकि डिक्रीज इन एसेट या इंक्रीज इन लाइबिलिटी या इंक्रीज इन एसेट या डिक्रीज इन लाइबिलिटी, ये चार ऑप्शन ही इसमें डलते हैं। तो ये आपका सिर्फ लॉस और गेन ही है। तो इस चीज के लिए ये आपका क्या, कौन सा अकाउंट के लिए आएगा, नॉमिनल अकाउंट। आज का last question, when goodwill is brought in cash by new partner, method is known as premium method. ये मेथड कौन से नाम से जाना जाता है, प्रीमियम मेथड। प्रीमियम मेथड के नाम से क्यों जाना जाता है? मैंने आपको जनरल एंट्री कराई थी, हमने उधर क्या लिखा था, गुडविल प्रीमियम अकाउंट। जब भी नया पार्टनर गुडविल आता था, गुडविल प्रीमियम अकाउंट या प्रीमियम ऑफ गुडविल भी बोल सकते हो आप, ठीक है। ये आपके पास आंसर की है जिसकी मैं पीडीएफ आपको हमारे telegram channel पे प्रोवाइड कर दूंगा, उधर से आप ले, ले सकते हो फ्री ऑफ कॉस्ट, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और जल्दी आपके साथ आएंगे पार्टनरशिप की नेक्स्ट वीडियो लेकर, उसमें हम पढ़ेंगे उसके न्यूमेरिक बेस्ड MCQ पढ़ेंगे। और बड़े से स्टूडेंट्स कहते हैं सर आपने ये टॉपिक नहीं कराया पार्टनरशिप में, तो अगर आप वो चाहते हो, जैसे इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग पे बड़ी से डाउट आ रहे थे स्टूडेंट्स को, जिनको इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग पढ़ना है, मेरी ओर से ये सजेशन है, वो आप ना मेरी ट्वेल्थ क्लास की एक प्लेलिस्ट बनी है, उधर से आप पढ़ सकते हो। ट्वेल्थ क्लास को मैंने पढ़ाया हुआ, उसमें से आप पढ़ सकते हो। वैसे जो इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग है from my point of view मुझे वो एग्ज़ाम ओरिएंटेड इतना नहीं लगता। क्यों? उसका रीज़न है इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग जो है, सिर्फ़ और सिर्फ़ पार्टनरशिप से रिलेटेड नहीं है। इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग सिर्फ़ और सिर्फ़ पार्टनरशिप से रिलेटेड नहीं है। इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग अगर आपको सोल प्रोप्राइटर की भी बात की जाए तो उसमें भी आती है। ठीक है? इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग आपका सोल प्रोप्राइटर में भी अगर निकालने को बोली जाए, वही वही मेथड रहेगा कि वीकली मेथड ये मंथली मेथड या क्वार्टरली मेथड। और मुझे लगा कि पार्टनरशिप अकाउंट में और भी बड़े ज़्यादा क्वेश्चन बनते हैं, जैसे कि मैंने रियलाइज़ किया कि स्टूडेंट्स बोर हो चुके थे पार्टनरशिप पे, सर इतनी वीडियो, सर जेड तक ले जाओगे। तो वैसे मैं मानता हूँ, आपको मैंने पहले बता चुका हूँ, जो पार्टनरशिप है is is a very huge topic, about fifty percent of twelfth syllabus. ठीक है, जो बच्चा छः महीने लगा के करता है, इधर आपको एक छः से सात नंबर हैं इसमें, तो उसमें से भी इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग के मुझे नहीं लगता कि कोई क्वेश्चन डालने वाला बनता है। ज़्यादा क्वेश्चन मैं कहूँगा न्यू रेशियो ओल्ड रेशियो पे फोकस करो, उसी पे ज़्यादा क्वेश्चंस आएँगे, या ये इस पे जनरल एंट्री जो बनती हैं पार्टनरशिप पे उस पे ज़्यादा आएँगे। तो मेरी यही सजेशन है, जो एक्स्ट्रा वर्क करना चाहता है अच्छी बात है, मैं वो नहीं कह रहा, वो आप मेरी ट्वेल्थ क्लास की प्लेलिस्ट है उधर से आप वो वीडियो देख सकते हो। तो thank you, have a good day and enjoy your day.